नमस्कार दोस्तों, एक बार मैं फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपका अपने यूट्यूब चैनल GURUVAR G.K में। तो मैं हूं अंकित और आप लोगों के लिए लेकर आया हूं आज एक नई जानकारी जो कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि UPSSSC के संदर्भ में है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा जो लेखपाल का जो मुख्य परीक्षा था वह 19 जून 2022 से किया जाना प्रस्तावित था, लेकिन अब एक नई सूचना जारी की गई है, यानी कि 1 जून 2022 को, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि 1 जून 2022 को एक नई सूचना जारी कर दी गई। असल में ये लोग सूचना जारी करने में बहुत अधिक देरी नहीं लगाते हैं और सभी प्रक्रिया में तो ये काफ़ी समय लगाते हैं, लेकिन इनके लिए सूचना जारी कर देना बहुत आसान होता है, क्योंकि भाई इन्हें तो हर महीने सैलरी मिल ही रही है। ये अपना कुर्सी तोड़ रहे हैं बैठे बैठे और सैलरी प्राप्त कर रहे हैं, हज़ारों रुपए लाखों रुपए इन्हें सैलरी मिल रही है, तो इन्हें समस्या नहीं है किसी प्रकार की। लेकिन ऐसे अभ्यर्थियों को अवश्य समस्या है जो जिनका परिवार इतना गरीब है और वह इतना अफोर्ड नहीं कर पाएगा कि कुछ महीने और वह पढ़ाई कर सकें शहर में रहते हुए। तो ऐसे अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी मुश्किल है जो शहर में रहकर अपनी तैयारी कर रहे हैं, कोचिंग का खर्चा उनका आ रहा है और साथ ही जिस मकान में रह रहे हैं यानी कि किराए के मकान का जो खर्च है और खाने पीने का खर्च है वह इतना अधिक हो जाता है कि उनके लिए उसका भुगतान कर पाना हर महीने बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी समस्या है। अब इन लोगों को नोटिस जारी कर देना है तो इनके लिए काफ़ी आसान है, क्योंकि बस कंप्यूटर पे बैठ के टाइप ही तो करना है और कौन सा मुश्किल है इनके लिए। लेकिन ऐसे अभ्यर्थी जो गरीब परिवार से संबंध रखते हैं, जो बाहर रहकर तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए एक बड़ी आपदा के समान है कि हर समय यानी कि हर महीने बस धीरे धीरे समय जो डेट है वह बढ़ा दिया जा रहा है। तो उसी के संदर्भ में आज एक सूचना आया है जिसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि आयोग के विज्ञापन संख्या 1 परीक्षा 2022 राजस्व लेखपाल मुख्य परीक्षा का आयोजन वर्ष 2022 के कैलेंडर में दिनांक 19 जून 2022 को किया जाना प्रस्तावित था, किंतु अपरिहार्य कारणों के दृष्टिगत प्रश्नगत विज्ञापन की लिखित परीक्षा दिनांक 19 जून 2022 के स्थान पर दिनांक 24 जुलाई 2022 को आयोजित किया जाना प्रस्तावित है। तो देख रहे हैं कि अब ये लोग जो कह रहे हैं कि कैलेंडर के अनुसार 19 जून 2022 को किया जाना प्रस्तावित था, असल में यह साल भर में कई सारे कैलेंडर भी बदलते हैं और कभी कैलेंडर लाएंगे फिर कोई आपदा आ जाएगा इनके विभाग में, फिर नए कैलेंडर लाए जाएंगे। तो कैलेंडर वैलेंडर का कोई मतलब नहीं है बहुत ज़्यादा, वो भी खासकर UPSSSC के लिए। बस कैलेंडर आते जाते रहते हैं उनके लिए, बस ये बाएं हाथ का खेल है, टाइप करके कुछ भी कैलेंडर बना देना और फिर पेपर समय पर ना लेना और फिर एक नोटिस जारी कर देना, तो काफ़ी आसान है इनके लिए। तो यही बताया गया है कि जो 19 जून 2022 से आप लोग का परीक्षा लिया जाना था अब उसे कैंसिल कर दिया गया है, उसे पोस्टपोन करके उसे ले जाया गया है जुलाई में, जो कि 24 जुलाई का डेट इसमें बताया गया है। तो यही जानकारी आप लोग को देनी थी। यदि आप लोगों का सिलेक्शन हुआ है, अब चूँकि सबको पता चल गया है कि किसको किसको मुख्य परीक्षा देना है लेखपाल का, तो आप लोग अपनी तैयारी ज़ोरों शोरों से करते रहें। ये सब तो होता रहता है, ये सब आम बात है। और मुझे लगता है कि आजकल अभ्यर्थी भी इस बात के बिल्कुल अनुकूल हो गए होंगे, उन्हें बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता होगा इन सब चीज़ों से, क्योंकि जब नई कोई चीज़ होती है, जब कोई नई समस्या आती है तो वाकई वह काफ़ी कष्टदायी होती है। लेकिन भारत में रहते हुए एक अभ्यर्थी के रूप में यदि आप तैयारी कर रहे हैं सरकारी नौकरी के लिए तो आप लोगों को इस चीज़ की आदत होनी ही चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी समय पे नहीं होने वाला है। तो यही जानकारी आप लोग को देना चाहता था। यदि जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब हम नई वीडियो लेकर आएँ तो उसकी जानकारी आपको हो सके। तो हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।